चैत का महीना था। ग्वालियर राज्य का मशहूर डाकू परसराम अपने अरबी घोड़े पर चढ़ा हुआ जिला दमोह के देहात में होकर कहीं जा रहा था। लकालक दोपहरी थी। प्यास के कारण परसराम का गला सूख रहा था। कोई तालाब, नदी या गांव दिखाई न देता था। चलते चलते एक चबूतरा मिला जिस पर एक शिवलिंग रखा हुआ था। छोटे और कच्चे चबूतरे पर बरसात के पानी ने छोटे छोटे गड्ढे कर दिए थे, इसलिए महादेव जी की मूर्ति कुछ तिरछी सी हो रही थी। यह देख परसराम घोड़े से उतरा और उसे एक पेड़ से बांधकर अपनी तलवार से महादेव जी की पिंडी को ठीक बिठलाने लगा। परसराम बोला, महादेव जी गुरु जी हैं, परशुराम के गुरु थे, इसलिए मेरे भी गुरु हैं। वे भी ब्राह्मण थे, मैं भी ब्राह्मण हूं। उन्होंने अमीरों का नाश किया था और गरीबों का पालन किया था, वही मैं भी कर रहा हूं। मूर्ख लोग मुझे डाकू कहते हैं। धनवान से जबरन धन लेकर दीनों का पालन करना क्या डाकूपन है? है तो बना रहे। ग्वालियर राज्य ने मेरे लिए पांच हजार का इनामी वारंट जारी किया है और भारत सरकार ने पच्चीस हजार का। मेरी गिरफ्तारी के लिए तीस हजार का इनाम छप चुका है। वे लोग अमीरों के पालक और गरीबों के घालक हैं, इसलिए मुझे डाकू कहते हैं। डाकू वे हैं या मैं, इसका निर्णय कौन करेगा? खैर, कोई परवाह नहीं। जब तक शंकर गुरु का पंजा मेरी पीठ पर है, तब तक कोई परसराम को गिरफ्तार नहीं कर सकता। लेकिन क्या मैं आज प्यास के मारे इस जंगल में मर जाऊंगा? मेरे पंद्रह साथी, जो सब पढ़े लिखे और बहादुर हैं, अपने अपने अरबी घोड़ों पर चढ़े मुझे खोज रहे होंगे। जब वे मुझे इस जंगल में मरा हुआ पाएंगे, तब वे नेत्रहीन होकर बड़े दुखी होंगे। बाबा गुरुदेव, क्या Ek LOTA PANI के बिना आप मेरी जान ले लेंगे? तब तक एक बुढ़िया वहां आई। उसके हाथ में Ek लोटा जल था और लोटे के ऊपर एक कटोरी थी जिसमें मिठाई रखी थी। परसराम, बूढ़ी माई, तुम कहाँ रहती हो? बुढ़िया, थोड़ी दूर सेखुपुर गांव है, बागों में बसा है, इसलिए दिखाई नहीं देता, वहीं मेरा घर है। जाति की अहिर हूं बेटा। परसराम, यहां क्यों आई हो?
चबूतरे पर पानी और मिठाई रखकर बुढ़िया बैठ गई और रोने लगी। परसराम ने जब बहुत समझाया, तब वो कहने लगी, बेटा, मौत के दिन पूरे करती हूँ। घर में एक लड़का था और बहू थी। मेरा बेटा बिहारी तुम्हारी ही उम्र का था। उसी ने यह चबूतरा बनाया था और कहीं से लाकर उसी ने महादेव यहाँ रखे थे। प्रतिदिन पूजा करता था। पर साल इस गाँव में कलमुही ताउन प्लेग आई। बेटा और बहू दोनों एक दस साल की कन्या छोड़कर चले गए। रोने के लिए मैं रह गई। जब से बेटा मरा, तब से मैं रोज Ek LOTA PANI चढ़ा जाती हूँ और रो जाती हूँ। इस साल वैशाख में नातिन चंपा का विवाह है। घर में कुछ नहीं है। न जाने कैसे महादेव बाबा चंपा का विवाह करेंगे। परसराम बोला, महादेव बाबा चंपा का विवाह खूब करेंगे। तुम यह पानी मुझे पिला दो, बड़ी प्यास लगी है। पी लो बेटा, पी लो, मिठाई भी खा लो। यह पानी जो तुम पी लोगे तो मैं समझूँगी कि महादेव जी पर चढ़ गया। आत्मा सो परमात्मा, मैं फिर चढ़ा जाऊँगी। पी लो बेटा, पी लो, पहले यह मिठाई खा लो। इतना कहकर बुढ़िया ने पानी का लोटा और मिठाई की कटोरी परसराम के सामने रख दिए। मिठाई खाकर शीतल स्वच्छ जल पीकर परसराम बोले, चंपा का विवाह कब होगा माई? वैशाख उंजेरे पाख की पंचमी को टीका है, केसरीपुर से बारात आएगी। परसराम बोला, विवाह के लिए तुम चिंता कुछ मत करना, तुम्हारी चंपा का विवाह महादेव ही करेंगे। तुम कौन हो बेटा? तुम्हारी हजारी उम्र हो। गाँव तक चलो तो तुमको कुछ खिलाऊं, भूखे मालूम होते हो। भूखा तो हूँ, पर गाँव मैं नहीं जा सकता। मेरा नाम परसराम है और लोग मुझे डाकू कहते हैं। आगरे के कप्तान यंग साहब, जिन्होंने सुल्ताना डाकू को गिरफ्तार किया था, तीस सिपाहियों के साथ मेरे पीछे लगे हुए हैं। मेरे साथी छूट गए हैं, इसलिए मैं गाँव में नहीं जा सकता। जिस दिन चंपा का विवाह होगा उस दिन तुम्हारे गाँव में पाँच मिनट के लिए आऊँगा।
बुढ़िया, तुम डाकू तो मालूम नहीं पड़ते, देवता मालूम पड़ते हो। घोड़े पर सवार होकर परसराम ने कहा, अब ऐसा ही उल्टा जमाना आया है माई। उदार और बहादुर को डाकू कहा जाता है और महलों में बैठकर दिन दहाड़े गरीबों को लूटने वालों को रईस कहा जाता है। धर्मात्मा भीख मांगते हैं, पापी लोग हुकूमत करते हैं। पतिव्रताएं उघारी फिरती हैं, छिनालों के पास रेशमी साड़ियां हैं। कलयुग है ना। मैं जाता हूं, मेरा नाम याद रखना, पंचमी को आऊंगा। परसराम चले गए। बुढ़िया ने भी घर की राह ली। महादेव जी पर जल चढ़ाकर उसने चंपा से परसराम के मिलने की सारी कहानी बयां कर दी। गांव का मुखिया भी वहीं खड़ा था। उसने भी सारा हाल सुना। मुखिया ने सोचा, मेरा भाग जग गया, इनाम का बड़ा हिस्सा मैं पाऊंगा। थाने में जाकर रिपोर्ट लिखाई कि वैशाख शुक्ल पक्ष की पंचमी के दिन परसराम शेखुपुर में चंपा के विवाह में शामिल होने के लिए आएगा। पुलिस के द्वारा यह समाचार यंग साहब को मालूम करा देना चाहिए। अगर उस रोज डाकू परसराम गिरफ्तार न हुआ तो फिर कभी न हो सकेगा। चौथ के दिन बिहारी अहिर के दरवाजे पर पांच गाड़ियां आकर खड़ी हुईं। एक में आटा भरा था, एक में घी, शक्कर और तरकारियां भरी थीं। एक गाड़ी में कपड़े ही कपड़े थे। तरह तरह के नए थानों से वह गाड़ी भरी थी। चौथी गाड़ी में नए नए बर्तन भरे थे और पांचवी गाड़ी तरह तरह की पक्की मिठाइयों से भरी थी। गाड़ी वालों ने सब सामान बिहारी अहिर के घर में भर दिया। लोगों ने जब यह पूछा कि यह सामान किसने भेजा, तब गाड़ी वालों ने कहा कि हम लोग भेजने वाले का नाम धाम कुछ नहीं जानते। हम लोग दमोह के रहने वाले हैं, किराए पर गाड़ी चलाया करते हैं। हम लोगों को किराया मिल चुका है। हम लोगों को केवल यही हुक्म है कि यह सामान शेखुपुर के बिहारी अहिर के घर में जबरन भर आवें, बस, और ज्यादा तीन पांच हम लोग कुछ नहीं जानते। इस विचित्र घटना पर गांव भर आश्चर्य कर रहा था। केवल मुखिया को और बुढ़िया को मालूम था कि यह सब काम परसराम का है। मुखिया ने थाने में इस घटना की रिपोर्ट लिखाई और यह भी लिखाया कि कल पंचमी के दिन सुबह को चंपा के फेरे पड़ेंगे। उस समय कन्यादान देने खुद परसराम के आने की उम्मीद है, क्योंकि वह अभी तक खुद नहीं आया।
पांच मिनट के लिए गांव में आने का उसने वचन दिया है। चाहे धरती इधर की उधर हो जाए, पर परसराम का वचन खाली नहीं जा सकता। चौथ की रात में ही मिस्टर यंग साहब अपने तीस मरकट सिपाहियों के साथ शेखुपुर आ धमके। उन सबों ने घोड़ों के सौदागरों का वेश बनाया था। मुखिया के दरवाजे पर वे लोग ठहर गए। गांव वालों ने जाना कि घोड़े के सौदागर लोग मेले को जा रहे हैं। मुखिया और चौकीदार के सिवा असली भेद कोई नहीं जानता था। पंचमी का सबेरा हुआ। परसराम ने ज्यों ही घोड़े पर चढ़ना चाहा, त्यों ही छींक हुई। एक साथी का नाम था रहीम, बीए पास था, पेशावर का रहने वाला था। घोड़े की सवारी में और निशाना लगाने में एक ही था। रहीम ने परसराम को रोकते हुए कहा, कहां जा रहे हैं आप? परसराम बोला, शेखुपुर चंपा का कन्यादान देने। तुमको तो सब हाल मालूम करा दिया था, रोको मत, रुक नहीं सकता। रहीम छींक हुई। परसराम, मुसलमान होकर भी छींक को मानते हो? रहीम, बात यह है कि यंग साहब अपने तीस सिपाहियों के साथ इधर ही गए हैं। उन लोगों ने सौदागरों का स्वांग बनाया है, मगर मेरी नजर को धोखा नहीं दे सकते। परशुराम, घूमने दो, क्या करेगा यंग साहब? मालूम होता है कि मूर्ख बुढ़िया ने आपके मिलने का हाल अपने गांव में बयान कर दिया है। पुलिस को आपके जाने का हाल मालूम हो गया है, तभी यंग साहब ने मौका देखकर चढ़ाई की है। परसराम, संभव है तुम्हारा अनुमान सही हो, लेकिन इसी डर से मैं अपने वचन को तोड़ नहीं सकता। Ek LOTA PANI से उरिन होना है। रहीम, अच्छा तो मैं भी साथ चलता हूं, जो वक्त पर साथ दे वही साथी है। परसराम, तुम्हारी क्या जरूरत, तुम यहीं रहो। रहीम, मैं आपको अकेला नहीं जाने दूंगा, नमक हरामी नहीं कर सकता। आपकी जान जाएगी तो पहले मेरी जान जाएगी। दोनों घोड़े पर सवार होकर शेखुपुर की ओर चल दिए। वे उस समय बिहारी के दरवाजे पर पहुंचे जब चंपा के फेरे पड़ गए थे और कन्यादान का समय आ गया था। अपने घोड़े की बागडोर रहीम को पकड़ाकर परसराम उतर पड़े और घर में घुस गए। पांच मोहरों से परसराम ने चंपा का कन्यादान सबसे पहले दिया और वे बाहर जाने लगे। गांव वालों ने जान लिया कि इसी व्यक्ति ने पांच गाड़ियां सामान भेजा था। श्रद्धा के मारे उन लोगों ने परसराम को घेर लिया। मारे खुशी के बुढ़िया की बोलती बंद थी। एक आदमी बोला, वाह मालिक, बिना जलपान किए कहाँ जाते हो? दूसरा आदमी लोटा लिए चरण धोने का उपाय करने लगा। तीसरा आदमी परसराम को बैठने के लिए अपना साफा धरती पर बिछाने लगा।
परसराम ने कहा, कैसे पागल हो तुम लोग, जिस कन्या का कन्यादान किया उसी का भोजन कैसे करूंगा। इतना कहकर वे घर से बाहर आ गए। घोड़े पर चढ़ते चढ़ते परसराम ने देखा कि यंग साहब ने सदल बल उनको घेर लिया है। परसराम ने उनको ललकार कर कहा, गांव के बाहर मर्दूमी दिखलाओ। इसके बाद रहीम के साथ परसराम ने घोड़ों की एड़ लगाई और गांव से बाहर हो गए। साहब ने पीछा किया। सब लोग घोड़ों पर सवार थे। तड़ातड़ गोलियां छूटने लगीं। वे दोनों भी फायर करते जाते। परसराम और रहीम के अचूक निशानों ने पांच सिपाही मार डाले। परसराम को भागने का अवसर देने के लिए रहीम ने अपना घोड़ा पीछे लौटाया और वह सिपाहियों के साथ जूझने लगा। सब लोगों ने उसे घेर लिया। दनादन गोलियां छूटने लगी। तीन सिपाही रहीम ने मौत के घाट उतार दिए। उसके शरीर में चार गोलियां घुस चुकी थी। एक गोली घोड़े को लगी। घोड़ा और सवार दोनों ही मरकर गिर पड़े। तब तक परसराम एक कोस आगे निकल गए थे। साहब ने रहीम को वहीं छोड़ा और परसराम का पीछा किया। तीन कोस के बाद परसराम दिखाई पड़े। साहब की गोली से परसराम का घोड़ा घायल होकर गिर पड़ा। परसराम पैदल चलने लगे। आगे था एक नाला, पांच छह गज चौड़ा था और तीस हाथ गहरा था। बरसाती पानी ने उस नाले को खंदक का रूप दे दिया था। परसराम ने कूदकर उसे पार करना चाहा, परंतु पैर फिसल गया। वे खंदक में गिर पड़े। किनारे यंग साहब आ खड़े हुए। नीचे अंधेरा था, साफ साफ दिखाई न पड़ता था। ज्यों ही साहब ने नीचे झांका, त्यों ही परसराम ने गोली छोड़ दी। विक्टोरिया के इकबाल साहब तो बच गए, मगर उनका टोप उड़ गया। सिपाहियों ने गोली छोड़ी। परसराम एक किनारे छिप गए। फायर खाली गया। साहब ने कहा, तीस हाथ गहरे गड्ढे में गिरा तो भी निशाना मार रहा है, शाबाश बहादुर शाबाश। तब तक परसराम ने आवाज के निशाने पर एक गोली छोड़ दी। साहब के पास एक सिपाही खड़ा था, उसकी खोपड़ी उड़ गई। साहब ने कहा, हमारे नौ आदमी काम आ चुके हैं, मगर डाकू का एक ही आदमी मरा। एक सिपाही आगे बढ़ा और कहा, मिट्टी गिराकर डाकू को दबा देना चाहिए। आवाज का निशाना साध कर परसराम ने गोली छोड़ी। बेचारा सिपाही मरकर गिर गया। साहब ने कहा, वेल परसराम, तुम बाहर आ जाओ, हम तुम पर बहुत खुश है। तुम एक बहादुर और बात का धनी आदमी है। हम तुम्हारे निशाने पर खुश है।
परसराम ने जवाब दिया, मैं अपना वचन पूरा कर चुका। Ek LOTA PANI से उरिन हो गया, अब मरने का डर नहीं। साहब बोला, अगर तुम डाका डालना बंद करने की कसम खाओ तो हम तुमको वायसराय से कहकर छुड़ा लेगा। इत्मीनान करो और बाहर आओ। तुम भी बात का जाने, हम भी बात का जाने। आज से तुम हमारा दोस्त हुआ। परसराम बाहर निकल आए और आत्मसमर्पण कर दिए। यंग साहब ने उनको गिरफ्तार कर लिया और आगरा ले गए। कुछ दिनों मुकदमा चला, मगर यंग साहब ने परसराम को साफ बरी करा दिया। परसराम ने समझ लिया, अच्छा उद्देश्य होने पर भी आखिर डकैती थी, बहुत बुरी चीज, उसका समर्थन हो ही नहीं सकता। अतएव उस काम को छोड़ दिया। वे साधु हो गए और अपने साथियों को नेकी का जीवन व्यतीत करने का उपदेश दिया। परसराम ने हरिद्वार जाकर पांच साल तक घोर तपस्या की और सन 1935 में गंगा जी की बीच धारा में खड़े खड़े शरीर त्याग दिया। परसराम ने यह दिखला दिया कि विपत्ति को देखकर भी वचन का पालन करना चाहिए।